महरौली में पत्नी समेत तीन बच्चों की बेरहमी से हत्या करने वाले आरोपी उपेंद्र का बयान सामने आया है। उपेंद्र कुमार शुक्ला ने पूछताछ के दौरान रोंगटे खड़े कर देने वाला खुलासा किया है। आरोपी ने बताया कि आखिर किस तरह से उसने इतने घिनौने जुर्म को अंजाम दिया। उसने सबसे पहले पत्नी का गला घोटा और फिर एक एक कर अपने तीनों बच्चों का। पहले गला घोट कर इसलिए हत्या की ताकि गला रेतने के दौरान कोई तड़पे नहीं। साथ ही आरोपी ने बताया कि उसकी पत्नी अर्चना को शुगर की बीमारी थी। बीमारी की वजह से पत्नी घर का काम नहीं कर पा रही थी। इस वजह से उसके मन में ये डर बना हुआ था कि अगर पत्नी को कुछ हो जाता है तो कैसे संभालेगा वो सब कुछ। बीमारी से पहले पत्नी को कुछ हो, इससे पहले ही उसने उसकी हत्या कर दी। पुलिस अधिकारी आरोपी को साइको बता रहे हैं। इस घिनौने अपराध को अंजाम देने से पहले आरोपी उपेंद्र ने पहले तो सभी को दूध में नींद की गोलियाँ दे दी। उसके बाद जब सब गहरी नींद में सो गए तो आरोपी ने सभी का गला दबाकर हत्या कर दी और फिर उनका चाकू से गला रेत दिया। हत्या को अंजाम देने के बाद उपेंद्र भी खुदकुशी करना चाहता था। इसके लिए उसने कई बार अपने हाथ की नस काटने की भी कोशिश की, मगर दर्द की वजह से ऐसा कर नहीं पाया। फिर उसने नींद की 10-12 गोलियाँ खा ली। आरोपी के पास दो सुसाइड नोट भी मिले हैं। हालाँकि दोनों सुसाइड नोट में एक ही चीज लिखी है कि हत्या का जिम्मेदार वो खुद है। रसोई गैस सिलेंडर में घटतौली का खेल थमने का नाम नहीं ले रहा। हमेशा रसोई गैस सिलेंडरों में एक से लेकर डेढ़ किलो तक गैस कम निकलती है। हालाँकि इस बात को लेकर एजेंसी संचालकों से कई बार शिकायत भी की जा चुकी है, बावजूद कोई कार्रवाई नहीं हो रही। अर्चना नगर के एक निवासी ने गैस सिलेंडर मंगवाया था। परिजनों को सिलेंडर में गैस कम होने की आशंका हुई। उन्होंने इसके बाद घर में रखे कांटे से सिलेंडर का वजन किया। तौलने पर सिलेंडर का वजन 28 किलो 500 ग्राम निकला, जबकि भरे हुए गैस सिलेंडर का वजन 30 किलो होता है। इन सब के बाद इसकी शिकायत एजेंसी संचालक से की गई, लेकिन शिकायत अनसुनी कर दी गई। ऐसा कोई पहली बार नहीं हुआ, इससे पहले भी कई बार शिकायतें की जा चुकी हैं और कई बार शिकायतों की अनसुनी हो चुकी है। चीन और पाकिस्तान की ओर से हिंद महासागर क्षेत्र में लगातार बढ़ते खतरे को देखते हुए भारतीय नौसेना ने अपनी रक्षा की तैयारियों को और भी ज्यादा तेज कर दिया है। भारत भाप गया है कि पाकिस्तान और चीन के इरादे नेक नहीं हैं और न ही वो अपने गलत मंसूबों से पीछे हटने वाले हैं। इसलिए भारतीय सेना ने अपनी सुरक्षा को और भी ज्यादा पुख्ता करने का फैसला लिया है। ऐसे में नौसेना की ताकत में इजाफा करने के लिए छह परमाणु शक्तियों से चलने वाली पनडुब्बियों को बनाने का काम शुरू हो गया है। इस परियोजना की लागत लगभग एक लाख करोड़ रुपए है। भ्रामक विज्ञापनों और सुरक्षा मामलों को लेकर सरकार ने अपना रवैया और भी ज्यादा सख्त कर लिया है। मोदी सरकार की कैबिनेट की बैठक में आर्थिक मामलों और सुरक्षा को लेकर कई अहम फैसले लिए गए हैं। आर्थिक मामलों की कैबिनेट कमेटी की बैठक में भ्रामक विज्ञापनों पर जुर्माना लगाने का प्रावधान किया गया है, यानी अब इन सब चीजों पर रोक लगाई जा सकेगी। साथ ही बैठक में उपभोक्ता संरक्षण बिल को भी मंजूरी दे दी गई है। इतना ही नहीं, किसानों को राहत देने के लिए क्या-क्या किया जा सकता है, इन सब बातों पर भी विचार किया गया। इसके अलावा इकोनॉमिक जोन संशोधन बिल पर भी चर्चा हुई है।
अब दीदी के गढ़ में बीजेपी मनाएगी दुर्गा पूजा। पश्चिम बंगाल में बीजेपी ने लोकसभा चुनाव में काफी अच्छा प्रदर्शन किया था। ऐसे में अपनी जीत से उत्साहित होकर पार्टी अब बंगाल में दुर्गा पूजा का हिस्सा बनने का फैसला कर रही है। इसके लिए पार्टी के नेता दुर्गा पूजा आयोजकों से समितियों का हिस्सा बनने के लिए संपर्क भी कर रहे हैं। ऐसा लगता है जैसे इसके जरिए बीजेपी टीएमसी से इस आयोजन को छीनना चाहती है। इतना ही नहीं, नेताओं ने शीर्ष नेतृत्व से पंडाल का उद्घाटन करने को लेकर उत्सुकता भी जाहिर की है। 2011 के बाद ज्यादातर दुर्गा पूजा समिति में टीएमसी नेता संरक्षक या अध्यक्ष के तौर पर शामिल रहे हैं, लेकिन इस बार लगता है ये सब कुछ बदलने वाला है। केंद्रीय मंत्री और उड़ीसा से बीजेपी सांसद प्रताप चंद्र सारंगी ने लोकसभा में कांग्रेस को आड़े हाथों लिया। सारंगी ने लोकसभा में धन्यवाद प्रस्ताव देते हुए कहा कि जो लोग भारत के टुकड़े-टुकड़े करने तक जंग रहेगी, पाकिस्तान जिंदाबाद और अफजल गुरु जिंदाबाद के नारे लगाते हैं, क्या उन्हें देश में जीने का अधिकार है? साथ ही प्रताप चंद्र सारंगी ने ये भी कहा कि कांग्रेस को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पिछले कार्यकाल में किए गए कामकाज की सराहना करनी चाहिए। साथ ही कांग्रेस को ये स्वीकार कर लेना चाहिए कि अपने पिछले पाँच सालों के कार्यकाल में बीजेपी ने सराहनीय काम किया है। बैठक में सारंगी ने सीधे-सीधे नेहरू की भी आलोचना की, जिसका विपक्षी दल के सदस्यों ने ऐतराज भी जताया।